हम बिहार में पहले मुख्यमंत्री बनाए, हम अगर समर्थन नहीं देते तो सरकार नहीं बनता। संघर्ष हमारा जारी है, 2024-25 के ऊपर नज़र हम रखे हैं। और उसके बाद मैंने देखा लोग चांद पे घर बना रहा है और हमारे लोगों के लिए धरती पे रहने के लिए घर नहीं है। कभी हमने अपनी ज़िंदगी में एक लक्ष्य पैमाना सेट नहीं किया। संघर्ष करने के लिए निकल गए, संघर्ष को क्या कामयाबी में बदले। बिहार के राजनीति में आए, यहाँ पे संघर्ष करेंगे और यहाँ पे कोई लक्ष्य नहीं है कि मुख्यमंत्री बनना या प्रधानमंत्री बनना, लक्ष्य कुछ नहीं है। लक्ष्य है कि अपने लोगों को मदद करके आगे पहुँचाना।
मेरे साथ मुकेश सहनी हैं, आप सब जानते होंगे, विकासशील इंसान पार्टी VIP। पहले हम लोग सोचते थे VIP मतलब हम लोग एक प्रचार किया गया कि VIP, एक VVIP होता है, VIP होता है। बाद में जब हम लोगों ने उसका मीनिंग देखा, विकासशील इंसान पार्टी, मछली चुनाव चिन्ह है, OBC community से आते हैं, बहुत कम समय में बिहार सरकार में मंत्री बने, इनकी पार्टी विधायक जीत के आई, उसके बाद फिर इनकी पार्टी को तोड़ लिया गया। अब आगे क्या करेंगे, क्या होगा राजनीतिक एजेंडा, इस पर भी समझेंगे। और मुकेश सहनी कोई कैसे बनता है, बिहार के एक छोटे से गांव में पैदा होना, मुंबई में जाके अपने आप को स्थापित करना और उसके बाद फिर से राजनीति, ऐसे बिरले लोग हैं, बहुत कम लोग हैं, लेकिन भारत का संविधान ये मौका तो देता है कि कोई कांसी राम, कोई मुकेश सहनी, कोई लालू यादव, कोई नीतीश कुमार बिना किसी बैकग्राउंड के राजनीति में अपनी जगह बना सकता है। मुकेश जी, बहुत बहुत स्वागत है, समय देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और पहला सवाल वही मेरा कि हम लोग VIP सुनते थे तो लगा कि कुछ मसला अलग है, तो ये दिमाग में कब आया विकासशील इंसान पार्टी? कोई सलाह तो किसी ने नहीं दिया होगा इस तरह का।
निश्चित तौर पर सबसे पहले आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, आपके दर्शक को भी धन्यवाद कि हमारे बात को सुन रहे हैं, और आप जैसे पत्रकार को धन्यवाद विशेष कि हमारे जैसे गरीब पिछड़ा समाज के आवाज़ को जो कोई और नहीं सुनना चाहता ना सुनाना चाहता है, उसको आप गांव-गांव तक जन जन तक पहुंचाते हैं, इसके लिए विशेष तौर पे आपको धन्यवाद देता हूं। दूसरा तो देखिए, जहां लोग कहते हैं ना कि हज़ारों समस्या है, ऐसे जगह मेरा जन्म हुआ। एक मछुआरा गरीब परिवार में जन्म हुआ और हर तरह के मछली मारते थे।
क्या करते थे पिताजी? मछली मारते थे, जाल वाला, अरसी समझते हैं?
हाँ, पिताजी मछली जाल वाला, पिताजी मछली मार, हाँ जा समझते हैं, अर्थी अर्थी में जाल नहीं, ये हमको मौका नहीं मिला, लेकिन पिताजी मछली मारते थे तो जलकर पर से मछली ला के बाजार में देना होता था।
अरसी आपने कभी बिना है टाप अरसी हैं? पक्षा जानते हैं?
हाँ नहीं, पक्षा नहीं जाना।
पक्षा, अरे वो जो कमानी का बनता था, तीर तीर और ऐसे, और अरसी, हाँ नाम से।
हाँ, तो सब जगह एक्चुअली उसको अलग अलग जगह पर अलग अलग नाम से जाना जाता है। तो हमारे इधर जाल है, चट्टी जाल है, और वही वो क्या बोलते हैं, खौर होता है जिसमें बड़ी करंट वाला पानी होता है, उसमें मछली पकड़ा जाता है।
आपके तरफ क्या क्या था? जाल
तो दोनों धार हाँ हाँ,
आपने पकड़ी है मछली? पकड़ी है मछली? क्या क्या, कौन सी मछली?
बहुत सारा तरह के मछली अभी बचपन में बहुत छोटा छोटा मछली उस समय बच्चे में थे, जब भी बाढ़ वाड़ आ जाता था तो उस समय में जाके वो खेत के पीछे में वो जाल लगाते थे ताकि उसमें कोई मछली फंसे तो फंस जाता था कभी कभी मछली का।
नाम बताइए, नाम बताइए, नाम बताइए। डेरवा, पोठिया, झींगा जिसको प्रॉन्स कहते हैं, हम लोग अब दिल्ली में हैं तो पैम्फर्ट कहते हैं, वो लोग सालवन खाते हैं।
<laughs> नहीं, प्रॉन्स व्रॉन्स नहीं होता ना इधर। हाँ, यहाँ पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा पोठी, छही, सिंघी, कवई, ये सब टाइप का मछली जिसमें का।
माता जी क्या कहते?
माता जी घर पे ही रहती थी और हमारे हाँ हाउस वाइफ थी, और साथ में किराना दुकान हमारा था।
हाउस वाइफ थी,
हाँ, तो जनरल स्टोर, वो किराना।
जनरल स्टोर। जमीनें थी, जमीनें
हाँ नहीं, ज़मीन नहीं, सिर्फ 16 धुर ज़मीन दादा के पास थे। उसमें दादा के 3 भाई बेटा, तीन, हाँ मतलब घर के लिए 3 बेटा, 16 धुर ज़मीन में मतलब दादाजी से मिला विरासत में।
जिसमें घर बना, घर था
फिर पिताजी मछली उछली का ही काम करते थे, लेकिन मेरे ननिहाल जो शायद पक्ष था वो थोड़ा पढ़े लिखे परिवार से थे और थोड़ा ठीक ठाक परिवार ननिहाल।
नलियाल।
और नाना जी कम्युनिस्ट के नेतागिरी करते थे, मतलब हाँ, मतलब बहुत एक्टिव पॉलिटिक्स नहीं करते थे, लेकिन उनका एक अपना पहचान था अपने।
अच्छा ठीक है, हमारे लोग थे वो कैडर थे, पार्टी कैडर थे।
हाँ, कैडर थे, पार्टी कैडर थे, और उनकी एक अपनी पहचान था एरिया में कि वो जो बोल देते थे वो थोड़ा मेरा जिला दरभंगा हुआ और बिहार का दरभंगा, नाना जी का समस्तीपुर जिला रहा।
जिला कौन सा हुआ आपका? बिहार का दरभंगा।
तो पिताजी का साइड में तो एजुकेशन अगर क्योंकि पॉलिटिक्स में थे तो एजुकेशन साइड तो मम्मी 5-6 क्लास तक पढ़ी थी, तो फिर नाना का सहयोग मिलता रहता था, तो मम्मी अपना किराना दुकान वगैरह सब वो चलाती थी, पिताजी मछली मारते थे। ऐसे घर में जन्म हुआ। और पिताजी मम्मी का ज़्यादा कोशिश होता था कि हम लोग पढ़े लिखे, और उसके बहुत सारा तरह समस्या भी था, ठीक है, हर तरह का परेशानी था। तो वहाँ से निकल कर मुंबई जैसे शहर गए, वहाँ मेहनत मजदूरी की, 900 रुपये महीने पर नौकरी करके और एक अच्छा मुकाम हमने वहाँ पे बनाया।
हाँ, बोलते रहिए, बोलते रहिए, हाँ कोई दिक्कत नहीं। हाँ हाँ।
फिर हमने देखा कि
मुंबई कितने साल रहे, कितने साल की उम्र में मुंबई चले गए?
18 साल की उम्र में मुंबई गए, 99 में मुंबई गए, 1981 का जन्म है, 18 साल की उम्र में मुंबई गए।
हम्म हम्म हम्म।
उसके बाद फिर
कैसे, मतलब कौन ले गया मुंबई?
भाग के गए, भाग के गए हैं, मतलब घर पे ऐसे यूं ही था आपस में चीज़ें, तो एक दोस्त को भागना था, तो घर पे तो आप सब हर तरह का परेशानी रहता है, तो चलो भाग जाते हैं घर से।
हम्म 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 बोलिए बोलिए, कोई हम लोग फॉर्मल बातचीत कर रहे हैं। हाँ ये बटन लगा, हाँ लगा दीजिए बटन में लगा।
हाँ, तो भाग के हम लगा लेते हैं। हाँ, तो हम घर पे भाग के गए।
<clears throat> डर है कहीं आवाज़ आए कि नहीं। हाँ
हाँ, तो वो सब किए, फिर वहाँ पे गए तो 900 रुपये महीने पे नौकरी किए, मेहनत किए और ईमानदारी के रास्ते पे रहे। बहुत सारे लोग होते कि जाने के बाद गलत करते हैं, लेकिन हम लोगों का था कि नहीं, जिसके लिए काम करें ईमानदारी से काम करो, अगर वो पैसा दे रहा तो उसके लिए अपना बेस्ट दो। और मैं वो बेस्ट दिया, इसी का कारण था कि जहाँ पे हाँ लोकल से गए, दर local train था, हाँ पवन एक्सप्रेस ट्रेन था।
तो पहली बार मैं लोकल से गए होंगे दरभंगा? नहीं मतलब local bogie, sorry express train के लोकल बोगी में।
1:30 बजे दरभंगा से निकला और बम्बई में कुर्ला जंक्शन पे हम लोग उतरे, लोकल ट्रेन था उस समय में, टिकट का दाम 250 रुपया शायद था।
कोई जान पहचान का था,
हाँ, गांव के कुछ लोग वहाँ पे लोग रहते थे, वहाँ पे काम करते थे, छोटे क्लास।
मदद की?
मदद क्या, उनके घर पे रहने का मौका मिला, यही मदद हुआ कि भाई
मैं एक बात क्लियर कर दूं, अगर आप बच्चे हैं तो ये खतरा बिल्कुल ना उठाएं, आप बिल्कुल घर से ना भागें, बिल्कुल माता पिता को भरोसे में लें और माता पिता की जिम्मेदारी है कि अपने बच्चों को कोऑपरेट करें। एक बहुत तकलीफ़ दे सफ़र है ये, जिससे खासकर school backdrop SC ST OBC community के बच्चे इन तकलीफ़ों से गुजरते हैं। सो इसलिए ये बिल्कुल ना करें, ये कोई स्टारडम की बात नहीं है। हम आपको मुकेश सहनी के संघर्ष भी बताएंगे, थोड़ा राजनीतिक बात भी करेंगे।
निश्चित तौर पे बहुत बड़ा संघर्ष भरा था। मैं भी गया तो एक किसी के भरोसे भागना नहीं चाहिए, और वो भी हमारा क्या भरोसे का वहाँ पे लोग थे, इसी के भरोसे पे मैं चला गया।
बहुत तक भागना नहीं चाहिए।
और वो घर के बगल के ही लोग थे, तो गए तो रहने का व्यवस्था हो गया, खाने का व्यवस्था हो गया। लेकिन तो भी बहुत ज़्यादा जो होना चाहिए, मुंबई जैसा शहर महानगरी है।
तो आपके बारे में लोग कहते हैं कि आप सीधे फिल्म इंडस्ट्री में बड़े बड़े सेट बनाते हैं, आपने संजय लीला भंसाली की फिल्मों में सेट बनाया है,
नहीं, ये बाद में हुआ। ये पहले तो वहाँ पे गए तो पहले 1-1.5 महीना घूम फिर के काम ढूंढे। एक जनरल स्टोर में काम मिला मुझे पहले, जनरल स्टोर में जो, हाँ, तो उस जनरल स्टोर में काम किए।
शॉपकीपर।
पहले देख रेख करना था, साफ़ सफाई था, उसके बाद फिर सेल्समैन बन गए। फिर मार्केट से सामान परचेज़ करना होता था, मात्र 900 रुपया महीना नौकरी। एक साल तकरीबन उसमें हमने पहले काम किया और मुंबई को समझा और वहाँ पे अच्छा काम करते थे। उसके बाद फिर फिल्म देवदास में भी लेबर बन के वहाँ पे काम करने के लिए गए। उसके बाद फिर वहाँ से अच्छा मुझे बैकअप मिला, सब तरह का चीज़ें हुआ। तो फिर मैंने बिहार बॉम्बे में बहुत बेहतर करने लगा, ठीक है। उसके बाद बिहार में आया तो मैंने देखा, गरीबी तो मैं बचपन में देखा था, लेकिन कुछ समय के लिए भूल गया था। और उसके बाद मैंने देखा लोग चांद पे घर बना रहा है और हमारे लोगों के लिए धरती पे रहने के लिए घर नहीं है। गांव में घूमने का जब मौका मिला, हाँ, सपना
सपने वहीं से आपने देखने शुरू किए। अपने लिए सपना कब देखना शुरू किया? जब मुंबई की बड़ी बड़ी इमारतें देख रहे थे आप।
नहीं, मुंबई पहुंचने के बाद देखे कि भाई बड़ी दुनिया है, इसमें पैसा कमा रहे हैं। तो पहले तो स्टार्टिंग में बहुत संघर्ष हुआ, उसके बाद फिर पैसा कमा रहे थे, देख रहे थे एक दूसरे को, सब अच्छी ज़िंदगी जी रहे बड़े बड़े घर में।
जब आप पैसे कमाने लगे, एस्टेब्लिश हो गए, तब समाज की याद आने लगी कि हम तो जी रहे हैं, हम तो सेटल हो गए, समाज की क्या हालत है।
हाँ, मैं जब बिहार आया, एक तो एक समय था कि हम बिहार आते ही नहीं थे। 8-10 साल हो गया कि मतलब 10 साल का गैप हो गया कि हम नहीं आना होता था।
कितने 10 साल का गैप था।
सिर्फ 2 बार आए थे, तो हमारी अपनी शादी के लिए आए थे और सिस्टर के मैरिज के लिए आए थे। वो 2 बार हम खाली आए, उसमें सिर्फ फंक्शन अटेंड करके चले गए। तो बिहार आना ही बंद हो गया क्योंकि अपनी दुनिया में जी रहे थे, काम धंधा बहुत सारा, लेबर बहुत हज़ारों लोग काम कर रहा था और बहुत सर पे प्रेशर होता था कि महीने में करोड़ों रुपया लोगों को पेमेंट करना है। तो जब करोड़ों रुपया पेमेंट करना तो करोड़ों रुपया कमाना भी है, और जब जिस महीना में नहीं कमाएंगे उस महीना में तो समझ लीजिए कि घर से भरना पड़ेगा।
लेकिन गांव वाले, जो आपके गांव के लोग होंगे, उनका तो पूरा आस पड़ोस का नज़रिया बदल गया होगा।
हाँ, निश्चित तौर पे बहुत ही। और एक्चुअली बिहार आने के बाद मुझे लगा कि मैं कुछ अच्छा बॉम्बे में कर रहा हूँ। वहाँ पे आप कितना भी पैसे वाला हो ना, वो पता नहीं चलता है, फ़र्क नहीं गिरता किसी को, सब अपने काम में बिजी रहता है। बड़े से बड़े प्रोड्यूसर हो, बड़े से बड़े डायरेक्टर हो, बड़े से बड़े आर्टिस्ट हो, शाहरुख खान हो, सबका अपना काम रहता है। आप भी उसमें काम कर रहे हैं, वो अपना काम कर रहा है, ठीक है, सबका अपना अपना काम है। आपका पहचान कब होता है? जब महंगे गाड़ी में घूमते या महंगे घर में बिल्डिंग में रहते तभी पहचान है। रोड पर निकलने के बाद आपका कोई अपना अस्तित्व नहीं होता है। तो लेकिन ये आपको बिहार में बहुत ज़्यादा इसको देखने के लिए मिलता है। जब मैं बिहार आया तो हमें जब लोगों से इज्जत रिस्पेक्ट मिलने लगा तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि मैंने लगा कि मैं कुछ बॉम्बे में किया। और फिर मैं जब गांव में घूमा तो मैंने देखा कि बहुत आज भी किसी गांव में जाने के लिए रास्ता नहीं है, क्योंकि हम लोग का घर शहर में था, थोड़ा बाजार टाइप में घर था। कभी बचपन में ऐसे जगह पे बहुत ज़्यादा जाने का मौका नहीं मिला था। और जब हम 10 में हम जब बिहार में घूमने का मौका मिला, दूसरे गांव जाने का मौका मिला, तो हमने देखा कि ऐसे ऐसे टापू पे लोग बस रहे हैं जहाँ पे बिजली नहीं है, सड़क नहीं है, पानी नहीं है, और वहाँ पे लोग जी रहे हैं, रह रहे हैं।
तो ये बिहार के गांव की स्थिति या पूरे देश में गांव की लगभग यही स्थिति है?
नहीं, बिहार में हमको देखने के लिए मिला।
हाँ, चूंकि आप बिहार के गांव से थे
हाँ, बिहार से थे। फिर अपने लोगों को भी हम लोग देखने के लिए देखे। और मुंबई में तो जब तक 2000 के समय तक तो एक अच्छा मुकाम मैंने हासिल कर लिया कि एक रात में पार्टी करो तो 5 लाख रुपया खर्चा कर दो, कोई फ़र्क नहीं गिरेगा। और यहाँ पे 5 लाख रुपया क्या, यहाँ पे 50 रुपया के लिए, 100 रुपया के लिए, 500 रुपया के लिए लोग को हम देख रहे हैं परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, ठीक है। किसी को 200 रुपया दे दिए, 500 रुपया दे दिए, उसी में बहुत खुश हो जाता था। एक छठ पूजा के लिए कुछ हमारे गांव में बच्चे लोग आए कि भैया छठ पूजा कर रहे हैं, तो वो उम्मीद लेके आया था कि भैया बम्बई से आए हैं, ये 50 रुपया दे देंगे, ठीक है। और
तो आपने घाटी का खर्चा उठा लिया।
मैंने उसको 5000 रुपया दिया, ठीक है। तो वो लोग तो मतलब अलग ही दुनिया में सोच में आ गए। वो एक उम्मीद करके आया कि 50-100 रुपया हमको भैया दे देंगे, 10 रुपया 5 रुपया कोई देता था घाट पे कि भाई घाट साफ सफाई करो, 5 रुपया कोई देता था। और वहाँ पे 5 रुपया वो लोग का था कि भैया बम्बई से आए 50 रुपया दे देंगे, 100 रुपया दे देंगे, ये उम्मीद लेके आए। और जब मैं 5000 रुपया उसको दे दिया तो बहुत खुश हो गया और पूरा धूमधाम से वो छठ पूजा मनाया गया।
ये गरीबों के लिए दर्द, आप सेटल थे, बढ़िया लाइफ थी, मुंबई के चकाचौंध में थे, ये गरीबों की तकलीफें क्यों समझ में आने लगी? फिर क्यों तकलीफ, आप फिर क्यों जानबूझकर तकलीफ में घुस गए?
नहीं, मैंने देखिए बिहार में जब आया तो घूमना फिरना लगा, सब चीज़ समझ में आने लगा धीरे धीरे, क्योंकि मुंबई में रहे तो सब चीज़ सिर्फ इशारा ही काफ़ी होता था। देखे बहुत सारा समस्या था। और एक बार फिर सरकार और पॉलिटिक्स से मेरा कोई दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं था। बिहार में रह के हमको ये नहीं कभी लेना देना रहता था कि बिहार का मुख्यमंत्री कौन है। जब बचपन की बात अगर हम कहें 1996-98 की बात करें तो हमको ये सब लेना देना नहीं रहता था कि बिहार का मुख्यमंत्री कौन है। खाली इतना पता होता था, स्कूल में पढ़ने के टाइम में पूछता था मुख्यमंत्री कौन है तो नाम ले लेते थे जो उस समय में हुआ करते थे।
बाकी इससे हमको कोई लेना देना नहीं था। लेकिन जब मुंबई गए और मुंबई से जब आए तो हमें लगा कि सरकार का भी बहुत बड़ा रोल होता है। किसी समाज को, किसी शहर को, किसी को विकसित करना है तो सरकार का बहुत बड़ा योगदान होता है। और जब हमने देखा कि इन लोगों का आवाज़ उठाने वाला कोई नहीं है और ना कोई सुनने वाला है, और मैंने जब एहसास करने लगा कि एक बड़ा पॉपुलेशन हमारे पास है और ये हमारे पास इतना सब चीज़ रहने के बाद भी हमारा जिला का जब लोकसभा का चुनाव होता तो उसमें ये नहीं कहता कि निषाद का भी वोट 2 लाख है, अदर जाति का वोट गिनती कराते हैं कि इसका इतना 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 वोट है, ये इस चुनाव का फैक्टर बन सकता है। लेकिन हमारा कई गुना उन लोगों से ज़्यादा वोट रहने के बाद भी हमारे समाज का कोई फैक्टर ही नहीं बात करते। मैंने जब पहली बार पेपर में देखा 2014 का चुनाव में, बोला भाई इस जिला में इतना वोट है और हमारा वोट है, और उसके बाद हमारा जिक्र ही नहीं होता पेपर में कि मल्लाह निषाद का भी वोट है। उसी जगह पहले हमसे आधे वोट रहने वाले का नाम जिक्र पेपर में लिखा जाता है कि इनका वोट है और ये वोट किस पक्ष में जाएगा। तो हमने काम करने लगा, फिर हमें लगा कि नहीं, अपने लोगों को मजबूत करना चाहिए। फिर हमने उसी समय से 2013 से लगातार संपर्क में पटना दरभंगा में रैली किया। वहाँ पे फिर हमारे ये पावर बन गया कि स्थानीय जितने भी नेता था वो हमसे भयभीत होने लगा, डरने लगा कि मुकेश सहनी किनको समर्थन दे देंगे, उनका पड़ला भारी हो जाएगा। तो वो सब अपने पाले में करने का कोशिश करने लगे। फिर मैंने सूझबूझ से अपने टीम के साथ लगकर हमने उस समय 2014 में modi जी के नाम पे कि modi जी हैं, कुछ अच्छा होने वाला, अच्छे दिन आने वाला है और चलो ठीक है इनको जिताते हैं। तो कीर्ति आज़ाद को हमने पूरा ताकत से हमने जिताया है, अपना पैसा खर्चा करके मेहनत करके उनको हमने उनके लिए मुंबई से आके टीम ला के कैंप करके और उनको हमने जिताया। और जीतने के बाद वो thank you नहीं बोले। हमको बहुत बुरा लगा कि भाई कम से कम चुनाव जीते तो धन्यवाद तो करते। और चुनाव से पहले उनके प्रदेश का नेता या राज्य में नेता जितने भी थे सारे लोग एकदम संपर्क में आ गए कि हमको कैसे भी मदद कीजिए। तो मैंने लगा कि चलो आज नहीं किया कल करेगा फ़ोन। मैंने एक हफ्ता 2 हफ्ता देखा कि धन्यवाद तक भी कोई फ़ोन नहीं किया, यानी कि चुनाव बीत गया, भूल गया। तो फिर मुझे लगा कि नहीं, हमको जो एक जिला में जो हम स्थिति ला सकते हैं वो बिहार के 38 जिला में वो स्थिति ला सकते हैं, थोड़ा मेहनत लगेगा, करेंगे।
खुद राजनीति करनी है।
फिर मैंने रथ यात्रा निकाला 2014 में ही, अक्टूबर वगैरह सबका महीना था, सितंबर अक्टूबर का। और पूरा बिहार में घुमाया। पूरा बिहार में हमारी तब तक एक उत्तर बिहार में एक बड़ा जिला था कि 15-20 जिला लोग जानने लगे थे। उसके बाद पूरे बिहार में अपने विचार को प्रकट किया, लोग जुड़ते गए। 2015 में हमने पटना में रैली किया, SK में रैली किया, तमाम ऐसे करने लगा, लोग जुड़ने लगा कि भाई 75 साल के बाद हमारे लिए कोई आवाज़ उठा रहा है, हमारे लिए कोई लड़ रहा है।
और उस समय में हम देश के प्रधानमंत्री के सामने में भी हमने रैली कर दिया सेम डे में। तो ये हमारी पहचान था, लड़ना, भाई हमारा अधिकार है, जब देश एक है, देश के प्रधानमंत्री एक है, देश के संविधान एक है, तो फिर हम हमारे साथ भेदभाव क्यों हो रहा है? जब हमारे ही समुदाय को बंगाल में आरक्षण मिल रहा है, जब दिल्ली में मिल रहा है, तो बिहार में क्यों नहीं मिल रहा है? जबकि बिहार, उड़ीसा, झारखंड, बंगाल ये सब एक ही राज्य था। अब इसी राज्य में से कुछ राज्य में आरक्षण है, कुछ राज्य में आरक्षण नहीं है। तो मेरा ये था कि इस तहत हमारे समाज को एससी का दर्जा मिले, ताकि यहाँ से थोड़ा उन्नति हो। उनको परेशान कर रहा है, कोई मारपीट कर देता है, कोई सुनने वाला नहीं है, तो कम से कम हरिजन एक्ट के तहत वो हम लड़ाई लड़ सकते हैं। तो ये सब मेरा सोच बना और फिर हमने लड़ाई लड़ते रहा। और फिर वही होता था, चुनाव के टाइम में याद रखना, चुनाव बीत जाना, भूल जाना।
हरिजन एक्ट के लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, SC/ST act जिसको कहा जा रहा है अभी आम भाषा के प्रचलन में, जो गांधी ने शब्द दिया था वो है। हाँ।
हाँ, SC/ST act मतलब है, लेकिन आम भाषा गांव में अगर आप बोलेंगे तो इसको इसी तरीके से बोला जाता। तो SC/ST act के तहत हमें संरक्षण मिल सकता है, फिर हमें जो आरक्षण है 15% उसके तहत हमारे बच्चे को बेहतर जगह मिल सकता है। तो ये सब सोच डेवलप हुआ, फिर हमने लड़ाई लड़ने लगा। फिर चुनाव बीत जाता था, भूल जाता था। तो फिर हम 2017 में 7 दिन तक अनशन पे बैठा पटना में।
अच्छा, अनशन किया आपने कहाँ पर?
हाँ, अनशन बैठा पटना के गर्दनी बाग में।
अच्छा,
और यही फिशरमैन का इशू था कि हमारे तालाब है, जल कर है, दूसरे लोग कब्जा करके रखा है, सरकार उस पर ध्यान नहीं दे रहा है, बाउंड्रीकरण कीजिए, और तमाम ऐसी चीज़ें था जिसके लेके सरकार को देखना चाहिए।
हाँ।
लेकिन कोई सरकार, कोई लोग, नेता कोई सुनने के लिए नहीं। पहले दिन थोड़ा मीडिया का भी थोड़ा सपोर्ट मिला, कुछ नेता लोग आए, और जब देखे कि मुकेश सहनी पॉपुलर हो जाएंगे तो विपक्ष का भी नेता साथ छोड़ दिया, सत्ता तो छोड़ दीजिए, विपक्ष का भी नेता साथ नहीं दिए। फिर मीडिया में भी ऐसा था कि लोगों ने एक दूसरे को मना कर दिया कि भाई उसको क्यों आप ज़्यादा ये प्रमोट कर रहे हैं। फिर मुझे लगा कि नहीं, जो काम उन लोगों को कह रहे करने के लिए, वो काम तो हम भी कर सकते हैं, सिर्फ उस जगह पर पहुंचना है। और फिर हमने निर्णय लिया कि नहीं, हम अभी लड़ाई लड़के और पॉलिटिकल पार्टी बना के ही लड़ाई लड़ेंगे।
आपको कहा जा रहा है कि आप निषाद समाज से आते हैं, उसी की बात करते हैं, थोड़ा आपने स्टडी भी किया है, आपको जानकारी भी है, क्या स्थिति है समाज की? कितने डॉक्टर, इंजीनियर, जज, कलेक्टर, SP, DM यहाँ तक पहुँच पाया है समाज?
नहीं नहीं नहीं, SPDM तो बहुत दूर है। नीचे स्तर पे थोड़ा सा सुधार हुआ है, बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत कम का, वो भी स्वर्ग आदरणीय जननायक कर्पूरी ठाकुर जी का then है कि बिहार में अति पिछड़ा का जो आरक्षण हम लोगों को मिला,
कुछ डॉक्टर बने हैं, मेरे कई दोस्त हैं जो डॉक्टर हैं, IT में।
उससे थोड़ा सा हम लोगों को रिलीफ हुआ कि डॉक्टर बने हैं, इंजीनियर लेवल पे बने हैं, टीचर बने हैं। तो नीचे में जो 18% जो आरक्षण मिला ना, उसके तहत हमारे लोगों को थोड़ा फ़ायदा मिला। उसके बाद फिर माननीय मुख्यमंत्री नीतीश जी के नेतृत्व में जब से उस अति पिछड़ा खेमा में बहुत सारे जाति को जोड़ दिया गया, जिसके कारण जो पहले जो फायदा मिलता था वो आज मिलना बंद हो गया। आज जो अति पिछड़ा को, जो कर्पूरी जी के समय में जो अति पिछड़ा था, उसको आज जो अति पिछड़ा को जो आरक्षण है, उस आरक्षण में 70% आरक्षण हमारा हक दूसरा लोग ले रहा है, नए लोग ले रहा है, कोटा नहीं बढ़ाया गया।
अति पिछड़ों की संख्या बढ़ गई, उसका कोटा नहीं बढ़ा,
तो आज हमारी लड़ाई है कि इसमें कोटा बढ़ाया जाए। देखिए ठीक है, सरकार समय समय पर समीक्षा करे, निर्णय ले कि लोगों को ऐड करने के लिए, इसका मैं विरोध नहीं करता हूँ। ठीक है, अगर सरकार को लगता है ये वर्ग कमज़ोर है, इसको इस वर्ग में इसको संरक्षण दिया जाए तो होना चाहिए।
लेकिन कोटा बढ़ना चाहिए।
लेकिन आप कोटा बढ़ाइए। आप 10 गो रोटी दे रहे हैं, पहले से खाने वाला 20 है और फिर 10 ही रोटी में 20 आदमी और जोड़ दीजिएगा तो फिर तो वो किसी को मिलेगा नहीं। और
तो आपको लगता है कि ओबीसी कोटा ओवरऑल ही बढ़ना चाहिए, जो लोग जैसे तमिलनाडु मॉडल है 69%,
हाँ, ये ऑल ओवर बढ़ना चाहिए। ठीक है, इसमें भी ओबीसी का भी बढ़ना चाहिए, बिहार में भी अति पिछड़ा का बढ़े और उसमें भी दो पार्टीशन करना चाहिए कि जहाँ छोटा मछली है और वहाँ बड़ा मछली ना रहे, बड़ा मछली को थोड़ा साइड कर दिया जाए ताकि वो अपने में बेहतर पले बले आगे बढ़े, और जहाँ छोटा मछली है उसको भी एक मौका मिले कि उसका भी ज़िंदगी आगे बढ़े। अगर बड़ा और छोटा को एक साथ रख दिया जाता है तो अक्सर ये होता है कि बड़ा मछली छोटा को खा जाता है। तो इसमें भी
लेकिन वो तो क्रीमी लेयर बैरियर है ओबीसी में, क्रीमी लेयर है।
नहीं ना, कहाँ है ना उधर ना इधर अति पिछड़ा में बहुत ऐसे जगह पे जैसे पंचायत चुनाव है, उसमें कहाँ है आप है, वहाँ पे तो आप जो कोई भी लड़ लीजिएगा, तो वहाँ पे भी आपको एक ही जगह है। मान लीजिए कल तक कोई समाज इसको देता था, मदद करता था, पैसा देता था कि तुम लड़ो जीतो, और अभी क्या हो गया कि वो भी उस कैटेगरी में आ गया तो खुद ही चुनाव लड़ता है और खुद ही लड़ता है, पैसे के दम पे चुनाव जीत लेता है।
जो अति पिछड़ी जातियां हैं उसमें
हाँ, अति पिछड़ी जाति में बहुत ऐसे जाति आ गए जो उनके पास अपना बहुत मजबूत है, सब चीज़ अच्छा है, वो पैसे के दम पे चुनाव जीत लेते हैं। आज ऐसे हो गया कि हमारे वार्ड में मान लीजिए कि वोट हमारे पास है 300 और हम चुनाव जीत सकते हैं, और सामने वाला के पास 20 गो वोट है, वो चुनाव जीत जाता है।
घर वाले समझाए नहीं आपको कि अच्छा खासा सेटल कैरियर है, ये सब काहे राजनीति में जा रहे हो?
नहीं, ये देखिए क्या है कि मेरी दुनिया जो है मैंने खुद बनाया, अपने दम पर, मेहनत के दम पर अब मैंने अपनी दुनिया बनाया। घर का मैं जैसे अपनी दुनिया बनाया तो घर का हेड ऑफ मेंबर में बन गया। पिताजी मम्मी का कभी ये नहीं रहा कि अब तुम ये सब क्यों कर रहे हो, ये सब था कि भाई अपने पैसे दम पे ये सब चीज़ किए हैं और अपने दम पे यहाँ तक पहुँचे, और जो भी कर रहे हैं वो सोच समझ के करके कर रहे हैं, किसी को इनके ऊपर हम क्या बात करें। तो धर्म पत्नी का भी सपोर्ट मिला, भाई का सपोर्ट मिला, पिताजी का सपोर्ट मिला। हाँ, बस एक भाई है, एक सिस्टर है और पिताजी हैं और सास ससुर हैं।
कितने भाई बहन हैं?
तो थोड़ा ससुराल के पक्ष से थोड़ा ये था कि आप इतना बेहतर ज़िंदगी जी रहे, काहे के लिए बिहार में जा रहे हैं।
नहीं, आपके पेरेंट्स तो समझदार थे, आप मतलब एक भाई एक बहन है।
हाँ जी हाँ, तो ये सब चीज़ें था सामाजिक स्तर पे और चीज़ें। उसके बाद फिर ससुराल के पक्ष था कि भाई आप कहाँ के लिए सब में जा रहे हैं, क्योंकि बिहार में नेता को ठिकाना लगा देना ये आम था।
आपके फादर की सामाजिक समझ तो एक होगी,
ठीक, बहुत ज़्यादा नहीं, गांव में मछली मारने वाले को आप कितना कह सकते हैं। पिताजी 5 क्लास तक पढ़े थे, ठीक है।
मंत्री बने उसके बाद क्या रिएक्शन था आपकी? 5 सीटें आप जीत के आए थे ना विधानसभा की, आप फिर मंत्री बने, आप विधान पार्षद थे,
हाँ, नहीं तो बहुत जोश जुनून उल्लास के साथ लोगों को सब अच्छा लगा, घर वाले को भी अच्छा लगा कि वो भी हम जो जहाँ ब्लैंक खेल रहे थे और खेल के और सफलता प्राप्त हुआ तो अच्छा लगा। और ऐसे भी हम पे लोगों का गर्व पहले से था, क्योंकि मैं बचपन में बॉम्बे से जाके वहाँ पे अपनी दुनिया बना लिए, बेहतर ज़िंदगी जीने लगे और सब चीज़ हमारे कंट्रोल में था। तो ये चीज़ तो पहले से सबको पता था कि आज हो या कल हो, जो चीज़ में हम हाथ डाल देंगे उसको हमको जीत हासिल करना है, ये सब पहले से पता था। ये कोई नया बात नहीं था घर वालों के लिए कि उनको पता था ये जो हम कर रहे हैं वो बेहतर कर रहे हैं। और डे टू डे हमें सब समर्थन मिल रहा था और डे टू डे हम आज नहीं 2015 में देश के बड़े बड़े नेता को झुकना पड़ता था।
क्या एक अमूमन ऐसा होता है जो बैकवर्ड क्लास के लोग हैं या जो शोषित वंचित समाज से हैं, उनके नेताओं पर एक जाति विशेष का ठप्पा लगा दिया जाता है, ये दलितों के नेता हैं, ये पिछड़ों के नेता हैं। आप पर ठप्पा लग रहा है कि आप सिर्फ निषाद कम्युनिटी की बात करते हैं।
नहीं, ठीक है, मुझे कोई इससे ऐतराज़ नहीं है। देखिए क्या है, ये भी सच्चाई है, हमारे लोगों ने हमको हीरो बनाया और ये भी बात सही है, उन्हीं के अधिकार के लिए हम पहले लड़ाई लड़े, ठीक है। अभी हम जब देश के संविधान को मानने लगे, जानते हैं, तो हमें जब हमारे पास मौका मिलेगा, काम करने का तरीका मिलेगा, तो हम हर वर्ग के लिए, हर जाति धर्म के लिए काम करेंगे। और मैं किया भी, जब हम मंत्री बने तो हम उसमें जाति देख के काम नहीं किए, लेकिन निश्चित तौर पर घर वाले तो घर वाले होते हैं, तो घर वाले के लिए विशेष मतलब हमेशा रहा, कभी भी आएंगे उनको रिस्पेक्ट देना, खाना पीना खिलाना, क्योंकि जब हम क्षेत्र में जाते तो वो हमको रिस्पेक्ट देते, घर पे बैठा के खाना खिलाते। अभी हम 7 दिन के लिए दौरा पे थे तो नाश्ता कहीं और से बन के आता था, खाना कहीं किसी के घर पे रात को खाते थे, दिन में खाना कहीं और होता था, तो दिन रात हमारा खाना भी कहीं और अपने समाज के घर पर होता।
तो आप शाकाहारी हैं?
नहीं, मिक्स है, मांसाहारी भी है।
हाँ।
और हमारे साथ 1-2 आदमी खाना नहीं बनता है। जब हम जहाँ जाते हैं तो वहाँ कम से कम 200-300 लोगों का खाना बनता है और हमारे लोग हमको खिलाते हैं। जब हमको 200-300 लोगों के साथ खिलाते हैं
क्या है राजनीति में आपका ड्रीम क्या है? बिहार का मुख्यमंत्री, बिहार का मुख्यमंत्री एक लक्ष्य तय तो किया होगा आपने।
तो हमारे पास भी लोग आते हैं तो हम भी उनको व्यवस्था उस तरीके से करते। देखिए, मेरा लक्ष्य, कभी हमने अपनी ज़िंदगी में एक लक्ष्य पैमाना सेट नहीं किया। संघर्ष करने के लिए निकल गए, संघर्ष को कामयाबी में बदले, बिहार के राजनीति में आए, यहाँ पे संघर्ष करेंगे। और यहाँ पे कोई लक्ष्य नहीं है कि मुख्यमंत्री बनना या प्रधानमंत्री बनना, लक्ष्य कुछ नहीं है। लक्ष्य है कि अपने लोगों को मदद करके आगे पहुँचाना। और इस रास्ते पे जब आप काम कीजिएगा तो निश्चित तौर पे अच्छा काम करते जाएगा, मंजिल आपको प्राप्त होते जाएगा। निश्चित तौर पे कौन नहीं सपना देखेगा कि बिहार का मुख्यमंत्री बन जाए, बट इसके लिए मरना नहीं है, इसके लिए चीटिंग नहीं करना, इसके लिए किसी के कंधे पे पैर रख के रौंद के नहीं जाना है।
मतलब ये ठीक है, हो गया तो अच्छी बात है, जाएंगे, पावर ही जो होता है, हाँ, नैतिकता नहीं खोना है, ठीक है।
नैतिकता नहीं खोना।
पावर आएगा तो अपने लोगों को संरक्षण देंगे, उसके लिए काम करेंगे, डिसीजन लेंगे। आज कुछ लोग होते हैं, कहावत सुनते होंगे कि मेढक जो है ना कुआं में होता है ना, उसको लगता है दुनिया इतना ही बड़ा है। तो राजनीति में भी बहुत ऐसे लोग हैं जिनको पूरा देश दुनिया का समझ नहीं है, और जब तक देश दुनिया का समझ नहीं होगा तब तक आप अपने लिए, अपने समाज के लिए, अपने राज्य के लिए बेहतर पॉलिसी नहीं बना सकते।
आपने पूरा लगभग भारत घुमा है।
हाँ, पूरा भारत घुमा है, कई कंट्री में घुमा है और बारीकी से समझा है, क्योंकि एक एक चीज़ को हमने देखा है कि कैसे आगे होते हैं। और मैंने अपने ज़िंदगी से देखिए ना, मैंने 900 रुपये महीना पर नौकरी करके मुंबई जैसे शहर में जहाँ हमारे ख़ानदान का कोई व्यक्ति नहीं था, वहाँ पे मैं जाके झंडा गाड़ा। तो जाहिर सी बात है उसके दम पर
आप अपने समाज के लिए क्या प्राथमिकता है, क्या आपके समाज क्या लगता है उनके लिए सबसे बेसिक्स जरूरी क्या है, क्या मैसेज, क्या करना चाहिए उन लोगों को?
उनके लिए बेसिक देखिए, उनके पास देखिए बाबा साहब ने हमें बहुत बड़ा ताकत देखे गए। ताकत ये देखे गए कि आपका वोट का भी ताकत, और देश का सबसे अमीर व्यक्ति चाहे Adani हो, Ambani हो या रतन टाटा हो, उनकी वोट का ताकत बराबरी है। अब वोट पे ही देश में आप जगह पे पहुंच सकते हैं, राज्य का मुख्यमंत्री बन सकते हैं, देश का प्रधानमंत्री बन सकते हैं, एक वार्ड सदस्य बन सकते हैं वोट पे। अब वोट हमारे पास है, और जब ये पावर में आने के बाद निश्चित तौर पर देश में भेदभाव कराया जा रहा है। आज जो नहीं करना चाहिए, शपथ लेते हैं देश के, चाहे वो प्रधानमंत्री हो, राज्य का मुख्यमंत्री हो, एक विधायक सांसद हो, एक शपथ लेते हैं कि हम बगैर पक्षपात का हम राज्य में काम करेंगे, लेकिन वो कहीं ना कहीं वो भूल जाते हैं कि हमें,
लेकिन ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन तो पॉलिटिकल है, ज़्यादा जो भेदभाव है वो मीडिया, जुडिशियरी, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, जो इंस्टीट्यूशन है, जो मलाईदार पद हैं, वहाँ रिप्रेजेंटेशन नहीं है।
हाँ हाँ हाँ,
उसके लेकर क्या
तो ये इसी के लिए तो संघर्ष करना पड़ेगा ना। ये बात सही है, एक तो हमारे लोग हैं नहीं वहाँ, और वहाँ जो है उनको बोलने का मौका नहीं दिया जाता।
कोई सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में आपके जज नहीं है।
हाँ, कोई उसको बोलने का मौका नहीं दिया जा रहा, तो वहां तक पहुंचाना पड़ेगा।
ये जो राजनीतिक जो खेल है, जो कहते हैं लोग, मैं तो राजनीति को अच्छा मानता हूँ, आप भी जिसके शिकार हुए, इसकी भनक थी आपको, क्या लग रहा था?
नहीं, ये मुझे भनक था कि जो लोग हमारे समाज को, हमको, हमारे पूर्वज को 75 साल से आज़ादी के बाद पैरों तले दाब के रखा था, गुलाम बना के रखा था, उनको अच्छा नहीं लगता था कि मल्लाह के बेटा और एनडीए का गठबंधन का जब 4 गो कुर्सी लगता, उस कुर्सी में से 4 में से एक का मालिक मुकेश सहनी है, उसको अच्छा नहीं लगता था। सभी के सामने में अपनी बात को मजबूती से रख देना, गरीब पिछड़ा दलित की बात कर लेना, गरीब के लिए दलित के लिए जो योजना नहीं चल रहा था उसके लिए लड़ जाना, तो ये उनको बुरा लगता था। तो वो मुझे पता था कि उनको वो कुछ ना कुछ करेंगे, तो लेकिन वो जो करेंगे उनके लिए हमें परवाह नहीं है, हमको क्या करना चाहिए हम करेंगे। आज हमने लड़ाई लड़ा कि भाई अपनी पार्टी को जैसे 4 विधायक बना, 40 बनाएंगे। आज कम सुना जा रहा, कल 40 सुनेगा।
लोग कुछ उस दौर में कह रहे थे, कभी निराशा हुई, लोग कह रहे थे कि अब मुकेश सहनी जिस तरह से उभरे थे उसी तरह से उनको खत्म कर दिया गया।
जब मैं 4-0 से 4 हो सकता था, हुआ, जो कभी कल्पना नहीं कर सकता था कि एक मल्लाह मछुआरा का बेटा टिकट बांटेगा, वो हमने बांटा। वो एक सरकार का हिस्सा बन सकता अपने दम पर, तो मैं वो बना, तो फिर मुझे निराशा किस बात का। जब लोगों ने हमें समर्थन देके इस जगह तक पहुंचा दिया, फिर हम अपने ईमानदारी से संघर्ष करेंगे। आज हमें बिहार से हम उत्तर प्रदेश गए, उत्तर प्रदेश में हमने अपनी पूरी ताकत के साथ वहाँ पे लड़ाई लड़ा। आज हमारे समाज का ये पहचान है कि उत्तर प्रदेश में हमारे स्वर्गीय फूलन देवी जी का वहाँ के सरकार ने एक प्रतिमा पे माला नहीं चढ़ाने दिया। ये हमारी आज ताकत है। आज हमारे समाज के साथ ये भेदभाव है कि हमारे जिंदा रहना क्या छोड़िए, हमारे जो पूर्वज, हमारे जो जिसको हम लोग अब आदर्श मानते हैं, उनके ऊपर एक माला चढ़ाने के सरकार ने आदेश नहीं दिया। एक राज्य का एक मंत्री अगर उत्तर प्रदेश जाए तो उसको गिरफ्तार करके दूसरे राज्य में भेज देना, तो मतलब ये तानाशाह है। तो ठीक है, आपके पास ताकत है, पावर है, सब चीज़ है, सिस्टम है, आप जो कर रहे हैं आपको लगता है ये शहंशाह भी करते थे, सिकंदर भी करते थे, ठीक है, उसका वजूद क्या है। हम भी आज संघर्ष करेंगे, हम करते रहेंगे, हम सिस्टम को चैलेंज करते रहेंगे, गलत सिस्टम को चैलेंज करते हैं, हम अपने अधिकार के लिए हम संघर्ष करते रहेंगे।
तो आप सिस्टम को चैलेंज करते रहेंगे।
और कोई अगर अपने आप को मानेगा कि हम तानाशाह है, तो आपको जो करना हो आप कीजिए, मुझे उसका परवाह नहीं है। हम अपने अधिकार के लिए, अपने वजूद के लिए हम संघर्ष करते रहेंगे। हमारे पूर्वज ने संघर्ष करके आज 75, आज़ादी के 75 साल हो गया, हम 75 साल और लगाएंगे, लेकिन हम संघर्ष करेंगे। आज हमारे पूर्वज ने देश को आज़ादी दिलाया ना, 175 साल लगा। आज हमारे अमर शहीद जुब्बा सहनी सब शहादत दिए हैं इस देश को आज़ादी दिलाने के लिए।
ये जुब्बा सहनी भी ये अभी आपने डिस्कोर्स में लाया है, ये इनके बारे में थोड़ा बताइए, देश को पता चले।
ऐसे हाँ, ये हमारे मुजफ्फरपुर मीनापुर से अमर शहीद जुब्बा सहनी जी वहाँ पे थे, और उस समय में बहुत समाज के प्रति अत्याचार होता था, तो दरोगा ने अत्याचार किया था, उनको जिंदा जला दिए गांव के लोगों को ब्रिटिश के टाइम में।
ब्रिटिश समय
और फिर उनको जब उनके ऊपर गांव के लोगों ने सब चीज़ किए और जलाए, तो उसमें तो बहुत सारे लोग थे, और बहुत सारे लोग थे तो सब लोग पीछे हट गए। और इन्होंने देखा कि अगर सब आदमी के ऊपर आरोप सिद्ध होगा तो सबके साथ गलत होगा, सबको सजा का हकदार होगा। तो इन्होंने सारा गलती अपने ऊपर ले लिया कि मैंने सामने से आके कहा कि नहीं मैंने किया, इसमें और किसी का हाथ नहीं है। तो उस समय में उनको फांसी दिया गया, बाकी लोगों को सज़ा नहीं मिला। इसलिए आज वो मुजफ्फरपुर में और हमारे समाज से तमाम लोग उसको हमेशा फ्रीडम फाइटर और शहीद के दर्जा से मानते हैं कि भाई ये वो आदमी अगर उस समय में अगर माफ़ी मांगा, मामा नामा दे देते हैं या वो 10 आदमी का नाम बोल देते हैं तो 10 आदमी को सज़ा हो जाता। लेकिन उन्होंने उस समय सूझबूझ से काम किए और करने वाले कई लोग थे, लेकिन उनका जिक्र नहीं करके सारा आरोप अपने ऊपर ले लिए। इसलिए आज पूरे बिहार के लोग मानते हैं राज के जो राज्य में उनको जो सम्मान मिलना चाहिए वो सम्मान नहीं मिल रहा है। आज हम लोग हैं कि उनके वो महान नेता महान रहे हैं, आज उनको आदर्श पे हम लोग चल रहे हैं, आपके जरिए लोग उनको जान रहे
अब चूंकि ऐसे दौर में जब आपके पास अब कोई अपना विधायक नहीं है, 2024 का पहले लोकसभा चुनाव है, क्या स्ट्रेटजी आप लोग की?
हैं।
क्योंकि आप एक बड़े फैक्टर के तौर पे देखे जा रहे हैं, आपके पास जो वोट है वो ट्रांसफरेबल वोट है, आप किसी गठबंधन में जाएंगे?
हाँ, नहीं, निश्चित तौर पे, हाँ, निश्चित तौर पे आज हम लोगों ने, आज हमारे पास ताकत था तभी एनडीए रख के 11 सीट एक एमएलसी दिया। महागठबंधन में भी 3 सीट हमें लोकसभा में मिला था, उस पर सफलता प्राप्त नहीं हुआ। और उसके बाद तो 19-20 थोड़ा बहुत आगे पीछे था। उसके बाद जब भी आपने बिहार में देखिएगा 3-3 उपचुनाव हमने,
अच्छा, पहला महागठबंधन में ही आप 3 लोकसभा सीट लेने में कामयाब थे और एनडीए में जब आए तो आपको 11 विधानसभा की सीटें मिली।
हाँ जी हाँ, और उसके बाद अभी हमने उस उपचुनाव के बाद, उसके बाद अभी उपचुनाव हमने लड़ा, एक भी वोट पूरी शक्ति लगा देता है, चाहे वो एनडीए पक्ष हो या यूपीए पक्ष हो, जब हम अकेले लड़ जाते तो एक भी वोट हम इसको देखने के लिए भी दूसरे लोगों को नहीं देते।
कितने बाईपोल लड़ रहे हैं आपने अभी? ये सारा
अभी तीन हमने बाईपोल लड़ा है, 17% 18% वोट लाने का काम होता है। अभी लास्ट हमारा जो था वो 9% वोट आया। और मजबूती से हमने भूमिहार को भी टिकट देते तो वोट हमारा ट्रांसफ़र होता है, हम निषाद को देते तो वहाँ पे भी ट्रांसफ़र होता है। हमने अपने SC ST के भाई को भी हमने टिकट दिया बोचा में, तो वहाँ पे भी हमने 30,000 वोट ट्रांसफ़र किया। तो आज पूरे बिहार को, देश को पता है कि VIP party के साथ जो अपना वोट है, जो हमारे अपनी वोट पोलिंग कैपेसिटी मिनिमम 10% का है, और ये 10% वो है, वो किसी से डरने वाला और भयभीत वाला लोग नहीं है। अगर ये चाहते हैं तो 15% 18% वोट को लाते हैं। अगर अपना वोट अगर 20,000 वोट गिराने का ताकत है तो 10,000 अगल बगल से भी वो दोस्त यार से बंदोबस्त कर लेते। तो आज ये हमारी ताकत है बिहार में और इसको लेके हम लोग चल रहे हैं। हमारी पार्टी का मुख्य एक जो बड़ी लड़ाई है, जिसके लिए हम पार्टी बनाए, जिसके लिए राजनीति में आए, उसका सबसे बड़ा है कि इस समाज को SC ST का दर्जा मिले, जो बंगाल में है, दिल्ली में है। इसके लिए मुख्य लड़ाई है। इसके लिए केंद्र सरकार ने कई बार वादा किए हैं, राज्य सरकार अनुशंसा करके केंद्र सरकार को भेज दिया है। केंद्र सरकार को निर्णय लेना है कि शामिल करने का, ये पार्टी का मुख्य लड़ाई है। उसके साथ साथ सामाजिक न्याय मजबूत हो, गरीब पिछड़ा का हक अधिकार उनको मिले, उनका कोई खाए नहीं, और बिहार में सब जाति धर्म एक भाईचारा बना के आगे बढ़े। बिहार के युवा को दूसरे प्रदेश में, जैसे मैं बचपन में माँ बाप भाई बहन सबको छोड़कर, अपने गांव को छोड़कर शहर चला गया एक मजदूरी करने के लिए, वो हमारे लोगों को ऐसा नौबत ना है अपने राज्य में उनको सब काम मिले, दूसरे राज्य में जाके एक छोटा मजदूरी करने के लिए नहीं जाना पड़े। ठीक है, बड़े बिजनेस करने के लिए लोग जाए, नहीं पढ़ लिख के जाए, बड़े बिजनेस नहीं, पढ़ लिख के जाए, बिजनेस करने के लिए जाए, बड़ा काम करने के लिए जाए तो सही है, लेकिन एक मामूली आप वहाँ पे जाके तबेले में काम करना है, किसी भैंस के तबेले में काम करना है, किसी के घर पे जाके काम करना है, तो ये तो हमारे राज्य में डेवलप हो जाए।
पढ़ लिख के जाए तो भी दिक्कत है, पूरे भारत के लोग दुनिया भर में जाते हैं। आप जब मुंबई में थे और जब उत्तर भारतीय लोगों पर जो राज ठाकरे उनका जो मामला चलता था, तो मुझे पता है वो ठेला वाले खोमचा वाले ही प्रताड़ित होते थे, किसी ने अमिताभ बच्चन से सवाल नहीं पूछा। तमाम फिल्म इंडस्ट्री सब हिंदी पट्टी के लोग हैं। उस समय भी कुछ लगता, उस समय लगा था कि
मैं तो राज ठाकरे जी को धन्यवाद दूंगा, ठीक है, इसलिए धन्यवाद दूंगा, गलत तो कर रहे थे, उस चीज़ का धन्यवाद नहीं दूंगा कि वो सही कर रहे थे। वो जो कर रहे थे एक दूसरे प्रदेश के साथ, गरीब लोगों के साथ, बड़े लोगों के साथ कभी गलत नहीं किया, सिर्फ छोटे गरीब लोगों को डराना धमकाना ये होता था और वो करते थे, ठीक है।
वो भी उनके जो छुटभैया कार्यकर्ता थे।
हाँ, तो ये किए थे, तो उसके लिए तो मैं उसको धन्यवाद इसलिए दूंगा क्योंकि ये माहौल वहाँ पे बन गया था। और 2008-9 में छठ पूजा हो, हम लोग बिहार से हैं, छठी मैया को मानते हैं, पूजते हैं, घर में पूजा होता है, तो हमने छठ पूजा के उद्देश्य से बिहार आए। तो हम सोचे यहाँ पे इतना बड़ा पंगा कौन लेगा, क्यों इधर इतना बदमाशी के लोगों के साथ जाना, इससे अच्छा चलो गांव में चलते। तो मैं छठ पूजा के लिए आए, छठी मैया का आशीर्वाद रहा कि वहीं से मैं यहाँ पे आया और यहाँ पे जब समाज को देखे, उनको दर्द को देखे, महसूस किए, तो वहीं से मेरा मन हो गया कि नहीं, अपने लोगों के बीच में जाना चाहिए, आना चाहिए। और छठी मैया का ही पूजा करने के लिए मैं जब बिहार आया तो वहाँ से फिर मैं बिहार में शिफ्ट हो गया। अगर मैं उस समय अगर ये माहौल नहीं होता तो शायद मैं छठी मैया का पूजा करने के लिए बिहार नहीं आता, और बिहार नहीं आता तो मैं आज इस जगह पे अपने समाज के लिए लड़ाई नहीं लड़ते रहता। शायद अभी मैं भी एक बड़ा अपने दुनिया में जीता मुंबई में, ठीक है। यहाँ पे आया तो जब नज़दीक से देखा तो फिर मुझे लगा कि करना चाहिए, तो इस लिहाज से मैं उनको धन्यवाद देता हूँ। बाकी वो तो गलत कर ही रहे थे, एक प्रदेश का कोई जा, और फिर हमें अपने राज्य को सही करना है। हम हमारे राज्य में दूसरे प्रदेश के लोग आए, हम क्यों हमारे प्रदेश से कोई बाहर जाए? हमारे प्रदेश में आके यहाँ पे भैंस चराने के लिए आए, तबेला में आए, और छोटे मोटे काम करने के लिए, हम क्यों नहीं बड़ा आदमी बनना चाहेंगे भाई? हम क्यों गरीब रहे कि किसी से भीख मांगे? हम वो शक्तिशाली व्यक्ति बने कि हम दूसरे को मदद कर सके। तो हमें प्रयास करना चाहिए, काम करना चाहिए उस रास्ते पे। और आज हम लोग कर रहे हैं। आज सरकार में जब कल तक हमारी बात कोई नहीं सुनता था, कुछ नहीं था, आज हमारी दखल है ना। आज जो हम चाहते हैं वो बिहार में कर पाते हैं। सरकार में नहीं भी है तो भी आज हम अपनी बात को, आवाज़ को बुलंद करते हैं तो सोचना पड़ता है। आज मेरा एक अपना खेमा है तो आज हमारे खेमा को तोड़ने के लिए आज दूसरे दूसरे पॉलिटिकल दल ने आज हमारे लोगों को देखने लगा, पहचानने लगा, हमारे लोगों को बात करने लगा। आज़ादी के इतना साल बीत गया, आज तक पटना में अमर शहीद जुब्बा सहनी का प्रतिमा नहीं लगा था, अभी ये 11 मार्च को लगा। माननीय मुख्यमंत्री जी को इसके लिए मैं धन्यवाद दूंगा, वो लगाए, क्योंकि ये समाज अभी सोया नहीं रहा, ये जग चुका है। अब जब जग चुका है तो इनको अधिकार चाहिए, हक चाहिए, तो जरूर देंगे।
ये पार्टी का नाम कैसे आइडिया है VIP? ऐसे नहीं लगता कोई अमीर धन्ना सेठ बहुत पैसे वाले लोग होंगे,
<laughs> नहीं नहीं, देखिए इसका पूरा नाम है विकासशील इंसान पार्टी। मेरा मानना है कि हम लोग इंसान हैं।
इसलिए शॉर्ट में VIP बन गया।
हाँ, शॉर्ट में VIP है।
आपने पहले VIP तय किया होगा, है?
हाँ, निश्चित तौर पे उसका भी है कि देखिए अक्सर क्या होता है, गांव घर में एक शॉर्ट नाम होता है जो हर किसी को, हाँ हाँ, क्यों जिंदगी भर गरीबी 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 चिल्लाते रहेंगे।
ये ठीक है, गरीब समाज की लड़ाई लड़नी है तो पार्टी थोड़ा अमीर दिखना चाहिए। हाँ,
आप जब तक वही चिल्लाते रहिएगा तो वही रहिएगा। आप अमीरी अमीरी चिल्लाइए, सपना देखिए ना, फिर अमीर बनिएगा।
हाँ
तो आप अपने आप को प्रेजेंट कीजिए कि मैं VIP हूँ।
हाँ, बुद्ध ने भी कहा है,
आप काहे के लिए हमेशा प्रेजेंट कीजिएगा कि मैं गरीब हूँ, ये हूँ।
बाबा साहब इस सूट टाइप में, मतलब
हाँ, एकदम दिखाते थे कि भाई देखो हम भी कपड़ा अच्छा पहन सकते हैं, हम भी पढ़ सकते हैं, अच्छा जगह घूम सकते हैं।
हाँ, ये लड़ाई सम्मान किया।
आज उसी लिए मैं भी हेलीकॉप्टर से घूमा। भाई देखो मल्लाह का बेटा भी हेलीकॉप्टर से घूम सकता है। आप भाई उसी के लिए मेहनत करना पड़ेगा, ईमानदारी से चलना पड़ेगा, परिश्रम करना पड़ेगा।
समाज आपको इतना रिस्पॉन्स कर रहा है, आपको उम्मीदें हैं उनकी? कभी ऐसा महसूस नहीं होता कि बहुत उम्मीदें हैं आपसे लोगों की? अगर
निश्चित तौर पर बहुत उम्मीद है और इसीलिए मैं डरता हूँ कि मेरी ज़िंदगी में भगवान ऐसा कोई गलती ना कराए जो उनका उम्मीद टूटे। और इसलिए आज मुझे जो भी परेशानी का सामना करना पड़ेगा, जितना मुझे कष्ट होगा मैं झेलूंगा, लेकिन मैं उम्मीद नहीं टूटने दूंगा। आज मुझे लोग क्या नहीं ऑफर दे रहा है, मतलब मैं कल चाहूँ तो दिल्ली में बंगले में रह सकता हूँ, राज में चाहूँ तो जो मैं चाहूँ वो पावर मिल सकता है, लेकिन ये नहीं, किसी के कंधे को, उम्मीद को तोड़ना नहीं है। अपने दम पर हमने बना ना, अपने दम पे बने ना। हम बिहार में पहले मुख्यमंत्री बनाए, हम अगर समर्थन नहीं देते तो सरकार नहीं बनता। 74 विधायक जिसके पास है वो भी सरकार गिरा सकता था, और 4 विधायक था तो हम भी सरकार गिरा सकते। वो ताकत हमें मिला है। संविधान में हमें बाबा साहब ने बहुत कुछ दिया है और उसको इस्तेमाल आने वाले समय में हमें करना है। खाली पेशेंस के साथ रहना पड़ेगा, समय का इंतजार करना पड़ेगा, अच्छे नियत और नीति से काम करना पड़ेगा। जब अच्छे नियत से काम कीजिएगा तो आपको कोई रणनीति बनाने की आवश्यकता नहीं गिरेगा। रणनीति वो बनाता है जिसका नियत खराब होता है।
मतलब आपने सारे ऑप्शन खुले रखे हैं, जो भी आपके ज़्यादा आपके समाज को रिप्रेजेंटेशन देगा आप उनके साथ जाएंगे।
हाँ, नहीं, सारे ऑप्शन नहीं है हमारे। पहली लड़ाई होगा सामाजिक न्याय। सामाजिक न्याय के साथ कौन खड़ा है पहले उसको चूज करना है, ठीक है। दूसरी बात है पॉलिटिक्स है, कभी कभी अपने लोग भी आपको गर्दन काटने में लगे रहते हैं, ठीक है।
हम्म हम्म
जैसे मेरे साथ 2020 में हुआ, पहले से बात हो गया था, 25 सीट, डिप्टी सीएम, सब चीज़ हो गया था। आज अगला भी मुख्यमंत्री होता, आज हमारी पार्टी भी बहुत बड़ा हो गया रहता, लेकिन अगला को लगा कि इस व्यक्ति को हम अगर प्रमोट करते हैं तो ये कल जाके मेरा कंपटीशन वाला व्यक्ति बन जाएगा, तो उसने उस सोच के साथ हमारे साथ गलत किया और फिर इसका परिणाम हुआ वो भी कमज़ोर हुए और हम भी कमज़ोर हुए, ठीक है।
हम्म
तो हमारा यही कोशिश होगा कि सामाजिक न्याय सबसे पहले मजबूत हो, हर गरीब हर धर्म के लोग आगे बढ़े, ठीक है।
हम्म हम्म
और उसके साथ जब पॉलिटिकल पार्टी है, देश में गठबंधन की राजनीति हो रहा है, तो ऐसे जगह पे निश्चित तौर पे हम चाहेंगे कि हमारी बात को लोग माने, हमारे एजेंडा को माने, और हमारी बात और एजेंडा को जो मानेंगे हम मानेंगे कि वो मेरा दोस्त है।
हम्म हम्म
आज हमारा दुश्मन कौन है? हमारा दुश्मन वही है जो हमारा विचार को नहीं मानते हैं।
हम्म
आज जो हमारा विचार को मान ले वो हम उसको दोस्त मानेंगे।
हम्म हम्म
बाद में कल क्या होगा बात की बात है, पर प्रेजेंट में आप मेरे विचार को पहले जो मानेगा उसको हम दोस्त मानेंगे, ठीक है। सब गलत लोग जो होंगे वो तो एक हाथ में उसके छुरी रहेगा, लेकिन आपके पास भी विकल्प क्या है? आपको भी अगर आगे बढ़ना है, अब मेरे कल शहीद होने से अगर इस समाज का लाभ होता, बोलिए हम कल हम शहीद हो जाते हैं, लेकिन मुझे पता है कि मेरे जिंदा रहकर ही लड़ाई लड़ने से इस समाज का कल्याण होगा, गरीब पिछड़ा का कल्याण होगा। आज हम जब विभाग में थे, हमने बहुत नज़दीकी से सब चीज़ देख रहे थे, बहुत ऐसा योजना था, 15% हमारे SC ST भाई के लिए योजना बनता था, बजट बनता है, लेकिन खर्च नहीं होता था। हम जब विभाग में आए तो हमने पूरा विभाग को बैठा के बोला कि नहीं, ये पैसा आया और इसी मद में खर्चा होगा और किसी भी हालत में आपको करना है, तो फिर हुआ। और नहीं तो दूसरे लोगों को फिक्र नहीं है, पैसा लैप्स कर देगा, दूसरे मद में खर्चा कर देगा, लेकिन इस मद में खर्चा नहीं करना है। जिनके लिए पैसा आरक्षित होता है, जिसके लिए पावर सीट आरक्षित होता है, वो सीट खाली रह जाता है और जो सीट पे दूसरे लोगों को भर दिया जा रहा है, तो उसके
अच्छा, ये आप बहुत अमीर आदमी हैं, ये इसमें कितनी सच्चाई? अमीर मतलब 1000 करोड़ 2000 करोड़ के आपका बिजनेस है।
नहीं, अभी देखिए हम तो बिजनेस से टोटल ही आउट हो गए हैं। जब से बिहार की राजनीति में आए तो यहीं पे अपने लग गया। और 900 रुपये वाला नौकरी पे कमाने वाला इतने शॉर्ट टाइम में इतना पैसा कहाँ कमाया। हाँ, लेकिन अच्छा पैसा हमने कमाया, सरकार को अच्छा पैसा टैक्स दे के पैसा बनाया और वो पैसा अपने समाज के भलाई के लिए उपयोग कर रहा हूँ। अपनी ज़िंदगी में भी काम नहीं कर रहा हूँ तो भी मतलब कोई परेशानी नहीं है। और मेरे को सिर्फ पैसे के लिए काम नहीं करना है। हमने देखा है पैसा तो बैंक में 10 गो जीरो वाला पासबुक रहे या 9 गो जीरो वाला पासबुक रहे, क्या फ़र्क गिरता है, वो बैंके में रहना है। इस धरती पर ज़मीन आपको 1000 एकड़ हो या 5 एकड़ ज़मीन हो, उससे हमको मायने नहीं रखता है।
सम्मान की लड़ाई है,
हाँ, मरना है तो वही 3 फीट बाई 6 फीट का जगह चाहिए, ठीक है। तो सम्मान की लड़ाई हो, पैसा वैसा कोई मायने नहीं रखता है। और निश्चित तौर पे काम कर रहे हैं, चीज़ें हैं तो उसमें लगता है जो चीज़ें उसको पूरा कर लेते हैं। समाज का भी सहयोग भरपूर मिलता है। आज कहीं पे जा रहा है, रहना है, खाना पीना, कोई भी चीज़ का कहीं कठिनाई नहीं हो रहा। पार्टी के लोग भी दिन रात अपने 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 क्षेत्र में, ज़िला में पार्टी को उत्थान के लिए, पार्टी को आगे बढ़ाने के लिए दिन रात लगे रहते हैं कि समाज उत्थान आगे बढ़े। तो सबके सहयोग से भी पार्टी चल रही है। और वही है कि संघर्ष हमारा जारी है। 2024-25 के ऊपर नज़र हम रखे हैं। इसके लिए हमारा यूपी, बिहार, झारखंड, इस पे हम चाहते हैं कि 4 नवंबर के बाद हम फैसला लें।
कब फैसला लेंगे?
अभी समय है, अभी हम तीनों राज्य में पैरेलल, बिहार में भी, उत्तर प्रदेश में भी, झारखंड में, तीनों राज्य पे अभी हम संगठन पे लगे हुए हैं, संगठन पे काम कर रहे हैं, अपने लोगों के बीच में जा रहे हैं, अपनी बात को रख रहे हैं कि आने वाला समय जो है 24, वो हमको प्रधानमंत्री बनना नहीं है। जिनको प्रधानमंत्री बनना है उनको आपकी बात को मानना चाहिए और अपनी बात मनाने के लिए आपको अपने अपने पैर पे खड़ा होना पड़ेगा। अपनी बात बनाने के लिए, आपके आने वाले पीढ़ी के हक अधिकार के लिए आपको अड़िग रहना पड़ेगा, तब जाके आपके आने वाला पीढ़ी का कल्याण होगा। जैसे बाबा साहब के साथ हजारों समस्या था, हजारों परेशानी का सामना करना पड़ता था। बार बार महात्मा गांधी जी जैसे महान नेता, वो राष्ट्रपिता, वो अनशन में बैठ जाते थे कि नहीं तुम ऐसा नहीं ऐसा करो। उस जगह पे हमारे एक बाबा साहब अड़ जाते थे कि नहीं, दो बात अगर आपका बात मानेंगे तो दो बात हमारा भी मानिए। और फिर वो मनाते थे, अब मानते भी थे हमारे राष्ट्रपिता कि ठीक है तुम दो बात ये करो तो दो बात ये करो। हमने जितना पढ़ा सुना तो इसमें यही दिखा। तो हम अड़े रहेंगे, लगे रहेंगे, खड़ा रहेंगे तो निश्चित तौर पे कुछ ना कुछ तो होगा। आज निषाद को कौन नाम जानता था, कौन पहचानता था 10 साल पहले? आज हम लोग अपनी एक पहचान बना लिए। आज निषाद मल्लाह का बेटा के पास दूसरे जात के लोग टिकट मांगने के लिए आता है। कल तक हम दूसरे के पास टिकट मांगते थे, हमारे समाज का चप्पल घिस जाता था, टिकट नहीं मिलता था। 5-10 साल ज़िंदगी भर काम करा के उसको मौका नहीं मिलता था। आज हम लोग अपने लोगों को भी मदद करते हैं, दूसरे लोगों को भी देखते हैं। तो हम लोग जाति धर्म से ऊपर उठकर राज्य का भलाई के लिए, राज्य के हर गरीब लोगों के लिए हम लोगों को काम करना चाहिए।
यह डेमोक्रेसी खूबसूरती और ये भारतीय लोकतंत्र आपको मौका देता है कि अगर आप में वो दर्द है, महसूस करते हैं समाज के, तो आप एकजुट कर सकते हैं। मान्यवर कांशीराम साहब ने भी एक बड़ी लकीर खींची। हाल के दिनों में एक सोशल मूवमेंट के तौर पे मुकेश सहनी उभरे हैं और एक बड़ा कम्युनिटी है जिसका रिप्रेजेंटेशन नहीं था। मैं फिर कह रहा हूँ, इस देश में अगर आप SC ST OBC oppressed society से हैं, वंचित समाज से हैं, तो उनके राजनीति में आना भी एक संघर्ष होता है। आपको दो जगहों पर साबित करना होता है। पहले आपको अपने घर परिवार में, समाज में आर्थिक तौर पर भी साबित करना होगा, उसके बाद एक राजनीतिक लड़ाई भी लड़नी पड़ेगी। पूरी बातचीत पर आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। मेरी कोशिश होती है कि वो तमाम लोग जिनके लिए टीवी अखबार में स्पेस नहीं है, और अगर है भी जगह तो नेगेटिव कैंपेन होता है, उनकी कहानी, उनकी जुबानी आप तक पहुंचाई जाए। पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया दीजिए। मैं फिर कह रहा हूँ, 21वीं सदी में इस देश के वो तमाम लोग जिनको सामाजिक रूप से, राजनीतिक रूप से, आर्थिक रूप से हाशिए पर रखा गया है, उनकी नस्लें राजनीतिक सत्ता में अपनी जगह ढूंढ रही हैं। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया हमें समय देने के लिए।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
Shambhu Kumar Singh, national Dastak, Patna.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो NATIONAL DASTAK को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। NATIONAL DASTAK को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।